सो गाइस, अभी तक हमने यहाँ पे क्या समझ लिया है कि कैसे कैसे हमने अपना व्यू मॉडल यूज़ करा अपना आर्किटेक्चर डिज़ाइन करने के लिए, राइट। अब क्या देख लेते हैं कि यहाँ पे हमारे बेनिफिट्स क्या होने वाले हैं, किसके आर्किटेक्चर के, जो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, राइट। तो गाइस सबसे पहला जो हमारा यहाँ पे बेनिफिट होने वाला है वो क्या होने वाला है, हमारा organised. Organise in the sense जो हमारा कोड है वो ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड है। आपको पता है कौन सा कोड कहाँ पे है, कौन सी चीज़ क्या फंक्शनैलिटी कर रही है, सब कुछ सेपरेट है, यूआई सेपरेट है, उसका जो लॉजिक है वो सेपरेट है, राइट। तो ये क्या है, हमारा ऑर्गेनाइज है, इसलिए इसका एक ये बेनिफिट है। उसके बाद दूसरा बेनिफिट हमारे पास ये है कि ये डिबग करने के लिए आसान है। इसमें क्या हमारा डिबग करने के लिए आसान है, मतलब अभी इस पे डिस्कस करेंगे कैसे ये हमारे डिबगिंग में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है एंड हमारे लिए क्या थोड़ा सा इजी बनाता है, क्या करने के लिए, टेस्टिंग करने के लिए। ओके सो गाइस अभी तक हमारा यहाँ पे इम्प्लीमेंट जो हो रहा था, जो हमने अभी तक करा है वो क्या करा है, जो हमारा यूआई कंट्रोलर है उसे हमने व्यू मॉडल से कनेक्ट करा है, राइट। कि जो हमारा पूरा यूआई था, जो भी हमारे चेंजेस हो रहे थे वो किसमें हो रहे थे, यूआई में हो रहे थे, और व्यू मॉडल उस चेंजेस को जो लॉजिक था वो कर रहा था, राइट। तो हमने ये करके जो एक हमारी कॉन्फ़िगरेशन चेंज वाली प्रॉब्लम थी वो अपनी सॉल्व कर ली, राइट। व्यू मॉडल इंप्लीमेंट करके हमने एक चीज़ सॉल्व कर ली कि जो हमारा कॉन्फ़िगरेशन चेंज में जो हमारा डेटा लॉस्ट हो रहा था वो अब लॉस नहीं हो रहा है, राइट। तो बेसिकली क्यों एंड ऐसा कैसे हुआ, हमने क्या करा, जो हमारा यूआई कंट्रोलर था उसे क्या कर दिया हमने, यूनिडायरेक्शनल कर दिया है कि सिंपल जो हमारा लॉजिक है सिंपल व्यू मॉडल में जा रहा है, जिससे क्या है हमें बेनिफिट हो रहा है। ओके, तो ये क्या हो गया, हमारा एक पार्ट हो गया। एंड इससे गाइस हमें क्या हो रही है, आसानी हो रही है, राइट। अब इस पे जैसे जैसे हम आगे चलेंगे हमें क्या करना है, इस पे पूरा का पूरा अपना इंप्लीमेंटेशन करना है। जो हमारा क्या है आर्किटेक्चर है, जैसे अभी सिंपल हम क्या कर रहे हैं, अभी तो सिंपल हमारा यूआई कंट्रोलर है एंड सिंपल व्यू मॉडल है। जैसे जैसे गाइस हम आगे चलेंगे इससे हमारी क्या आसानी होगी, ये हमारा ज़्यादा मॉड्यूलर भी बन जाएगा। मॉड्यूलर इन द सेंस जब मैं कह रहा हूँ मॉड्यूलर, तो बेसिकली इससे एक ये भी फायदा है हमें कि यूनिडायरेक्शनल होने की वजह से कि अगर मुझे यूआई कंट्रोलर में कोई चेंजेस करना है, राइट, तो मुझे उसके लिए व्यू मॉडल रिपोजिटरी डेटाबेस या नेटवर्क को टच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मतलब चेंजेस नहीं करने पड़ेंगे। उससे क्या होगा, हमारा थोड़ा सा आसान होगा, राइट। अब इसमें अगर अभी हम देखें तो गाइस हमारा डायरेक्टली कैसे हो रहा है कि हमारा यूआई कंट्रोलर से व्यू मॉडल कनेक्ट है, राइट। अब अगर मुझे इसमें कुछ चेंजेस करने हैं किसमें, अपने यूआई कंट्रोलर में, तो सिंपल मैं यहाँ पे अपना यूआई कंट्रोलर चेंज कर सकता हूँ without touching my view model, right. तो इसमें हमारे पास क्या आसानी है कि हमारा जो कोड है, जो हमारा बेसिक है, वो यहाँ पे हमारा डिस्टर्ब नहीं हो रहा है विद गिविंग अस फ्रीडम, कि हमें फ्रीडम दे रहा है कि हम आसानी से चेंजेस कर सकें अपने किसमें, मॉडल में, राइट। तो ये क्या हो गया, एक हमारा बेनिफिट हो गया किसका, यूआई कंट्रोलर का, और जो हमारा व्यू मॉडल पूरा आर्किटेक्चर जो हम व्यू मॉडल का इंप्लीमेंट कर रहे हैं उसका बेनिफिट हो गया हमारा यहाँ पे, राइट। एंड ये बेनिफिट बेसिकली हमारा आता कैसे है, यूनिडायरेक्शनल हम इसे वो कैसे करते हैं, पूरा लॉजिक इंप्लीमेंट कैसे करते हैं। यहाँ पे हम कोई एक्टिविटीज़ का रेफरेंस नहीं देते, फ्रेगमेंट का रेफरेंस नहीं देते एंड व्यूज़ का भी फ्रेगमेंट रेफरेंस नहीं देते हैं, राइट। अब इसके बाद जैसे मैंने आपको बताया था कि हमें टेस्टिंग में हेल्प करता है, तो गाइस अगर आपने कभी ध्यान दिया होगा तो यहाँ पे हमारे पास हमेशा जब भी आप प्रोजेक्ट वर्क करते हो, राइट, हमारे पास यहाँ पे तीन पैकेजेस होता है। एक होता है जो हमारा नॉर्मल पैकेज होता है जिसमें हमारी पूरी वर्किंग होती है, फिर होता है एक एंड्रॉइड टेस्ट एंड एक होता है टेस्ट। तो जो हमारा टेस्ट होता है तो बेसिकली गाइस ये हमारा क्या होता है, कौन सी टेस्टिंग होती है, क्योंकि आप कोई सा भी ऐप लॉन्च करोगे तो उसकी हमेशा टेस्टिंग होती है, राइट। आपको टेस्टिंग लिखनी पड़ती है ताकि आप कुछ फंक्शनैलिटी टेस्ट करके देख सको। तो कुछ जो टेस्ट होते हैं, जो हमारा ये टेस्ट वाला पैकेज है, इसमें कौन से मॉड्यूल्स आते हैं जो ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाता है हमारे एंड्रॉइड फ्रेमवर्क से, जो वहाँ पे उसे क्या करके देख लेता है, टेस्ट करके देख लेता है। लाइट वेट, इसे क्या कहते हैं, लाइट वेट टेस्टिंग। फिर इसके बाद आता है गाइस हमारा Android test. Android test basically क्या होगा हमारा यहाँ पे, जो हम स्पेशली उन मॉड्यूल को टेस्ट करने के लिए लिखते हैं जो लाइट वेट टेस्ट नहीं हो सकते, जिसे प्रॉपरली हमें टेस्ट करना पड़ेगा। अब गाइस यहाँ पे हमारा एंड्रॉइड आर्किटेक्चर, जो हम यहाँ पे एमवीवीएम आर्किटेक्चर देख रहे हैं, ये हमारा यहाँ पे कैसे हेल्प करता है टेस्टिंग में। जब मैंने कहा था टेस्टिंग में हेल्प करता है, तो बेसिकली यहाँ पे ऐसे हेल्प करता है कि जो हमारा यहाँ पे टेस्ट है इसी में ही ये लाइट वेट टेस्ट में इंप्लीमेंट कर देता है हमारा क्या मॉडल। तो इससे क्या होता है, हमारी थोड़ी टेस्टिंग ईजी हो जाती है, हमें यहाँ पे लिखना नहीं पड़ता है, ओके। तो यहाँ पे हमारी क्या होगी, टेस्टिंग भी थोड़ी आसान हो जाती है, किससे, हमारे इस वाले आर्किटेक्चर से, राइट। तो यहाँ पे ये हमारा अच्छे से इम्प्लीमेंट हो जाता है इससे। एंड बेसिकली अगर हम अब इसके बेनिफिट्स देखें तो क्या क्या है, ऑर्गेनाइज ऑलरेडी हमने पढ़ लिया था, इजियर टू डिबग हमने देख लिया था। इसके बाद क्या है, एक तो हमारे पास जो लाइफ साइकिल इश्यूज होते हैं, क्योंकि हमारा ऑलरेडी कोड दो ही चीज जगह फ्लो कर रहा है, यूनिडायरेक्शनल है, राइट, तो हमारे इसमें कोई लाइफ साइकिल इश्यूज नहीं होता है। फोर्थ हमारा क्या है, मॉड्यूलर है। जैसे मैंने अभी आपको बताया मॉड्यूलर का यहाँ पे क्या मतलब हुआ कि हम कोई सी भी एक पार्ट चेंज कर सकते हैं। जैसे यूआई है, मुझे यूआई में कोई चेंजेस करना है, एंड क्योंकि पहले क्या था, पहले मुझे अगर यूआई में चेंजेस करने हैं तो पूरा उसका लॉजिक चेंज होता था, उसकी फंक्शनैलिटी चेंज होती थी। अब क्या कर सकते हैं, हम बहुत आसानी से उसे शिफ्ट कर सकते हैं without changing any logic, right. तो ये क्या हो गया, हमारे पास आसानी हो गई, मॉड्यूलरी मॉड्यूलैरिटी हमारे पास आ गई है इसमें, राइट। अब यहाँ पे हमारा फिफ्थ पॉइंट क्या है, टेस्टेबल टेस्टेबल है एंड थोड़ा सा ज़्यादा आसान हो जाता है एज अभी हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है कैसे टेस्टेबल है हमारा, ये ज़्यादा इजी है टेस्ट करने के लिए। तो गाइस होपफुली आप ये समझ गए होंगे। अब किस पे आ जाते हैं, अपने इस पे ऐप पे आ जाते हैं, जो अभी हमने क्या करा है, सिंपल इम्प्लीमेंटेशन करा है किसका, एमवीवीएम का, राइट। सिंपल अभी क्या करा है, हम लाइव मॉडल इंप्लीमेंट करा है। अब गाइस लाइव सॉरी लाइव मॉडल नहीं करा है, अभी हमने क्या इंप्लीमेंट करा है, व्यू मॉडल इंप्लीमेंट करा है, राइट। तो गाइस व्यू मॉडल जो अभी हमने इंप्लीमेंट करा है उससे हमारी एक जो मैंने अभी आपको बताया हमारा एक इशू सॉल्व हो चुका है, जो हमारा कौन सा था, स्कोर का इशू, राइट, कि हमारा कॉन्फ़िगरेशन चेंजेस पे हमारा स्कोर डिस्ट्रॉय हो जाता था। पहले पहले हम उस पर ऑन सेव इंस्टेंस यूज़ कर रहे थे, बट अब हमें वो यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। पिछले वाले उसमें हमने क्या यूज़ करा था, bundle and key value pairs use करे थे ताकि हम क्या कर सकते हैं, उसकी वैल्यू स्टोर कर सकें saving from configuration changes, right. अब गाइस यहाँ पे अगर आप देखोगे, अगर मैं यहाँ पे कोई नंबर ऑफ स्कोर जनरेट करूँ एंड उसके बाद यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन चेंज करूँ, तो आप यहाँ पे क्या नोटिस करोगे, जो हमारा स्कोर था वो डिस्ट्रॉय नहीं हो रहा है, मतलब हमारा जो कॉन्फ़िगरेशन चेंज है वो क्या कर रहा है, व्यू मॉडल से सर्वाइव कर रहा है। तो यहाँ पे इसने ये वाली तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है व्यू मॉडल ने, लेकिन एक बहुत मेजर प्रॉब्लम और इसने जनरेट कर दी है, वो क्या है वो उस पर डिस्कस कर लेते हैं। सो गाइस ऑलरेडी ये चीज़ हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं इससे पहले वाले लेसन में, जो इससे पहले वाला हमारा डेजर्ट पुशर ऐप था उसमें ऑलरेडी इस चीज़ को डिस्कस कर चुके हैं, इस वाली प्रॉब्लम को, कि जब हमारा जो फ्रेमवर्क है, एंड्रॉयड फ्रेमवर्क है, जब कोई भी ऐप हमारा यहाँ पे बैकग्राउंड में चला जाता है, राइट, हमारा ये वाला जो डेजर्ट पुशर ऐप था ये क्या हो रहा था गाइस, जैसे ही ये बैकग्राउंड में जा रहा था, अगर हमारी मेमोरी स्ट्रेन्ड हो जाती है तो हमारा जो एंड्रॉयड फ्रेमवर्क था इसे क्या कर दे रहा था, डिस्ट्रॉय कर दे रहा था बैकग्राउंड में, राइट। यही फंक्शनैलिटी अभी ये प्रॉब्लम हमारे किस में हो रही है, इसी हमारे इस वाले ऐप में भी यही प्रॉब्लम है। I know थोड़ा सा वैसा है कि आपका, आप कोई ऐप बहुत टाइम तक के लिए बैकग्राउंड में डालोगे तो बहुत कम ही चांसेस हैं कि आपका मेमोरी स्ट्रेन हो, लेकिन अगर आपका 10 बार में से 2 बार भी अगर मेमोरी स्ट्रेन होके एंड्रॉयड ने आपका ऐप बंद कर दिया ना, आपका डेटा लॉस्ट हो जाता है, तो वो क्या है, एक प्रॉब्लमेटिक सिनेरियो है, राइट। तो हमें क्या करना है, इस चीज़ को फिक्स करना है कि कैसे हमारा जो एंड्रॉयड फ्रेमवर्क है वो हमारे किसको, ऐप को डिस्ट्रॉय ना करे, राइट। तो इसके लिए ऑलरेडी हम क्या कर चुके थे, इंप्लीमेंट चीज़ें कर चुके थे लास्ट टेस्ट में कि कैसे हमें मिसिंग डेटा को क्या करना है, यूज़ करना है। इसके लिए गाइस हमने ऑलरेडी ऑन सेव इंस्टेंस बाकी चीज़ें इंप्लीमेंट करके देख चुके हैं, लेकिन अब इस चीज़ में हमारी क्या आ चुकी है, प्रॉब्लम आ चुकी है, राइट। एंड वो प्रॉब्लम बेसिकली क्या आई है कि जो हमारा ये वाला मॉडल था यूआई कंट्रोलर एंड सिंपल हम व्यू मॉडल में पास कर रहे थे, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया ये क्या है, यूनी डायरेक्शनल है, मींस जो हमारा यहाँ पे यूआई में आ रहा है वो सिंपल यहाँ पे जा रहा है। अब हमारी इंफॉर्मेशन बैक तो नहीं जा रही है। तो अब एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पे मेन इशू क्या है, राइट। फिर उस इशू को सॉल्व कैसे करना है उसको प्रॉब्लम को डिस्कस करते हैं। सो गाइस हम किसमें आ चुके हैं, अपने गेम फ्रेगमेंट में आ चुके हैं। एंड अब क्या देख लेते हैं, इस इशू को देख लेते हैं कि हमारा बेसिकली यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रही है। अगर आप यहाँ पे देखोगे गाइस, यहाँ पे हमारी जो मेजर इशू आ रहा है, राइट, एक तो यही आ रहा है कि हमारा डिस्ट्रॉय हो जा रहा है, और फिर एक इशू ये आ रहा है कि जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे जो हमारा अपडेट हो रहा है, राइट, कि जैसे यहाँ पे अपडेट नेक्स्ट वर्ड है एंड अपडेट स्कोर है, टेक्स्ट है, राइट, ऐसे ही यहाँ पे ये वाला इशू है। तो ये बेसिकली कब हो रहा है कि जो हमारा यहाँ पे गेम फ्रेगमेंट है, हम फ्रेगमेंट के अंदर अपडेट कर रहे हैं। हो सकता है आप ये भूल जाओ, हो सकता है, क्योंकि जब ये डिस्ट्रॉय होगी तो यहाँ पे हमारा डेटा भी लॉस हो रहा है। तो हमारे यहाँ पे दो प्रॉब्लम हो रही हैं, एक तो हमारा डेटा भी लॉस्ट हो रहा है एंड यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इसे भूल भी सकते हैं, क्योंकि मेन इशू अगर हमारा यहाँ पे आप देखोगे तो जो हमारा गेम व्यू मॉडल है, यही प्रॉपरली अगर हम इसे देखें तो इसी ही क्या करना चाहिए, सारी चीज़ें हैंडल करनी चाहिए, क्योंकि कॉन्फ़िगरेशन चेंज में हमने सेव कैसे करा डेटा, हमने क्या करा, तुम होल्ड ही मत करो फ्रेगमेंट, हम किसको दे देते हैं, गेम व्यू मॉडल को दे देते हैं, ठीक है। अब जब गेम व्यू मॉडल में वो चीज़ नहीं है तो वो डिस्ट्रॉय होगी, तो वो क्या हमारा डेटा लॉस हो सकता है। लेकिन अभी क्यों हमने यहाँ पे कुछ चेंज नहीं करा है, क्योंकि अगर आपको याद होगा इस यहाँ पे हमारा जो गेम फिनिश मेथड था, राइट, जब हमारा नेक्स्ट वर्ड यहाँ पे एम्प्टी लिस्ट क्या आ जाए, हो जाए, लिस्ट पूरी आ जाए, तो हमारा गेम फिनिश हो जाए, राइट। तो बेसिकली गाइस जब ये चीज़ हमारी रन नहीं कर रही है तो यहाँ पे क्या हो रही है, एक प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है हमारी कि बेसिकली अभी हमारा ये यूआई में अपडेट अलग हो रहा है, हमारा गेम फ्रेगमेंट जो गेम व्यू मॉडल है वो सिंपल चीज़ें ले रहा है बट उसे अपडेट नहीं कर पा रहा है लॉजिक को। एंड ये लॉजिक बेसिकली अपडेट क्यों नहीं हो पा रहा, यूनी डायरेक्शनल की वजह से, यूनी डायरेक्शन की वजह से, ओके, क्योंकि हमारी गेम फ्रेगमेंट से डेटा आया कि यूजर ने ओके ये वाला इनपुट दिया, ओके, इसको लॉजिक को समझना गाइस कि हमारे यूज़र ने यहाँ पे जब क्लिक करे तो उसने बताया कि अच्छा ये वाली चीज़ हो रही है, फंक्शनैलिटी यहाँ गेम व्यू मॉडल में हुई बट हो गई, बट उसके बाद जब इसे रेफरेंस बैक करना था गेम व्यू मॉडल को कि अच्छा ये अपडेट करना है आप, तो वो नहीं कर पाया क्योंकि हमने इसे बनाया ही नहीं है वैसे, राइट, ये रेफरेंस नहीं जनरेट कर रहा है। इसको कैसे सॉल्व करेंगे वो देख लेते हैं। तो फिलहाल अभी हम क्या लॉजिक इंप्लीमेंट कर रहे हैं, अपना UI controller and view model, right. अब मुझे क्या चाहिए कि जो हमारा व्यू मॉडल है, व्यू मॉडल से जो इंफॉर्मेशन जा रही है, जो हमारा अपडेट होगा, राइट, क्योंकि जो हमारी अपडेट वाली भी इंफॉर्मेशन है अगर हम वो व्यू मॉडल में ही रखेंगे एंड हमारी एक्टिविटी डिस्ट्रॉय भी हो जाती है तो हमारा जो डेटा है वो लूज नहीं होगा। बट इस वाले ऐप में गाइस ये चीज़ हम ज़्यादा डिटेल में नहीं देखेंगे क्योंकि ये वाला ऐप ऐसा है, अगर आप थोड़ा सा लॉजिकली सोचो तो यहाँ पे क्योंकि दो प्लेयर्स अपना गेम खेल रहे हैं तो अगर ज़्यादा देर बैकग्राउंड में रहने के बाद हमारा डेटा लूज भी हो जाए तो इस वाले उसमें हमें इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो डेटा है बहुत कम चांसेस है कि कोई बैकग्राउंड में इतनी देर छोड़ेगा, राइट, कि हमारा डेटा लूज हो जाए। तो फिलहाल इस पर लॉजिक देखेंगे वो वाला भी, एंड कौन सा देखेंगे कैसे अपना व्यू मॉडल को अपडेट करना है वो लॉजिक भी देख लेते हैं। बट फिर भी एक लॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जब भी आप कोई ऐप जनरेट करोगे तो हर ऐप की एक फंक्शनैलिटी अलग होती है, रिक्वायरमेंट अलग होती है, आपको उस ऐप के तरीके से सोचना है। तो फिलहाल हमें क्या करते हैं, इस ऐप के तरीके से सोचना है। अभी मुझे क्या चाहिए कि जो हमारा यूआई कंट्रोलर है वो अपडेट हो किसके थ्रू, हमारे व्यू मॉडल के थ्रू। बट हमने व्यू मॉडल में ऑलरेडी ये इस्टेब्लिश कर दिया है कि हम कोई भी रेफरेंस नहीं देनी है, चाहे वो फ्रेगमेंट की हो या एक्टिविटी की या किसी व्यू की, राइट।
तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे गाइस किसका, लाइव डेटा का। ओके, तो ये जो लाइव डेटा है हमारा बेसिकली ये क्या करेगा, ऑब्जर्व करेगा किसको, जो भी हमारे चेंजेस होंगे किसमें, यूआई में। एंड बेसिकली जो भी चेंजेस होंगे ये क्या करेगा, हमारे यूआई को बताएगा कि ओके ये वाला चेंज हुआ है, इसको क्या कर दो, अपडेट कर दो। बेसिकली अगर हम इसकी डेफिनेशन देखें लाइव डेटा की, तो यहाँ पे हमारी डेफिनेशन क्या होगी, an observable observable data holder class that is life cycle aware. Okay, अब क्या कर लेते हैं गाइज, इसकी जो डेफिनेशन है इसको क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा ब्रेक डाउन कर लेते हैं एंड समझ लेते हैं कि यहाँ पे हमारा लाइव डेटा क्या होने वाला है, क्या फंक्शनैलिटी होने वाली है एंड कैसे ये हमें हेल्प करेगा।